राधे राधे फ्रेंड्स, आज दोपहर के भोजन में मैं बना रही हूँ पालक साग की दाल तड़का। तो पालक साग वाली दाल तड़का बनाने के लिए मैंने चना का दाल लिया है और छिलके वाली मूंग की दाल। और उसके साथ में बनाऊँगी आलू गोभी और प्याज की पत्ते डालकर सब्ज़ी, सूखी सब्ज़ी और बैगन का भुजिया बनाऊँगी। तो बैगन को मैंने इस तरह से पतले पतले काट लिए हैं। तो और कुछ मसाले लिए हैं। अभी लहसुन, प्याज कुछ भी नहीं डालेंगे आज भोजन में। तो थोड़ा सा मैंने साबुत मसाला लिया है, उसे पीस कर ही बनाएँगे। सबसे पहले हम दाल को अच्छे से धो लेंगे। तो दाल को मैंने अच्छे से धो लिया है। अब पालक के साग को बारीक बारीक काट लेंगे। साग को हम पहले तीन चार पानी से अच्छे से धो कर रख लिए थे, साफ से चुन कर धोकर साग को हम ले लिए थे। तब हम इसे बारीक बारीक काट लेंगे। सारे साग को हम अच्छे से काट लिए हैं। अब भोजन को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो दाल को हम सबसे पहले उबाल लेंगे। एक प्रेशर कुकर में दाल को डालेंगे। दाल के अनुसार हम पानी डालेंगे और गैस पर हम कुकर को चढ़ा देंगे। तो थोड़ी देर में हम इसके ऊपर जो आ जाएगा फेना, उसे साफ़ करके हम नमक हल्दी डालेंगे। तो उधर आलू फूल गोभी की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई को चढ़ा दिया है, मेथी का तड़का डाले हैं और आलू और फूल गोभी को हम छौंक दिए हैं। तो आलू फूल गोभी को हम अच्छे से चला लेंगे। स्वाद के अनुसार हम नमक और हल्दी डालेंगे। ज़रा सा हल्दी में और नमक बैगन में भी लगा कर रख दूँगी। बैगन में नमक हल्दी मिलाकर हम एक साइड में रख देंगे। आलू और फूल गोभी की सब्ज़ी को हम अच्छे से भून लेंगे। इधर दाल को भी हम थोड़ा साफ़ कर लेंगे ऊपर से और एक तेज़पत्ता को डालकर स्वाद के अनुसार हम नमक हल्दी डालेंगे और तीन से चार सीटी हम प्रेशर कुकर को बंद करके लगा देंगे। तो सब्ज़ी भी हमारा भुना गया है अच्छे से। अब हम उसमें थोड़ा सा पिसा हुआ मसाला डालेंगे। मैंने हरी मिर्च के साथ मसाला को पीसा है, इसलिए मसाला का कलर इस तरह का लग रहा है। तो मैं ज़्यादातर मसाला, साबुत मसाला पीस कर ही सब्ज़ी बनाती हूँ।
पाउडर मसाला बहुत कम ही यूज़ करती हूँ। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। इसे लाल मिर्च का पाउडर भी मैं घर में ही तैयार किए हैं। तो मैं पैकेट का पाउडर मसाला बहुत कम ही भोजन में यूज़ करती हूँ। और रोज़ के भोजन में बहुत कम तेल मसाले से ही बनाते हैं। ज़्यादा तेल मसाला नहीं डालते हैं डेली के भोजन में। तो सब्ज़ी में हम थोड़ा सा मसाला डाल दिए हैं, प्याज की हरी पत्ती को भी डाल दिए हैं। एक टमाटर को काट कर डाल देंगे। सारी चीज़ों को फिर से भूनकर अच्छे से हम पका लेंगे मसाला, टमाटर और प्याज के पत्ते को। थोड़ा सा धनिया की पत्ती भी काट लेंगे गोभी की सब्ज़ी में डालने के लिए। अब नाम मात्र का ज़रा सा मसाला मैं बैगन के भुजिया में भी मिला दूँगी और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। तो ज़रा सा मसाला, लाल मिर्च का पाउडर भी बैगन में मिलाकर हम एक साइड में रख देंगे। तो इधर सब्ज़ी भी हमारा अच्छे से हो गया है। मसाला, टमाटर सारी चीज़ें अच्छे से हमारा पक गया है। अब ऊपर से हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। धनिया की पत्ती को भी डालकर अच्छे से हम चला लेंगे। ज़रा सा पानी डालेंगे, थोड़ा सा नाम मात्र का। एक दो मिनट ढक देंगे तो सब्ज़ी हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। सब्ज़ी हमारा हो गया है, उसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई को धोकर हम दूसरी तरफ़ चढ़ा दिए हैं। दाल भी हमारा हो गया है। तो उसमें तेल डालकर हम बैगन के भुजिया को बना लेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया था, बैगन को हम फ्राई कर लिए हैं। बैगन भी हमारा फ्राई हो गया है। बैगन को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसी कढ़ाई में हम पालक साग की दाल तड़का को बना लेंगे। तो तेल में मैंने एक चम्मच खड़ा जीरा, थोड़ा सा हींग और बचे हुए सारे मसाले को डाल दिए हैं। कम ही मसाला है, अभी छठ पूजा चल रहा है, इसीलिए लहसुन प्याज कुछ भी नहीं डालेंगे। नहीं तो पालक साग के दाल तड़का में थोड़ा ज़्यादा ही लहसुन प्याज पड़ता है तो अच्छा लगता है। तो मसाला हमारा थोड़ा सा भुना गया है तो इसमें हम कटे हुए पालक साग को डाल देंगे। आधे साग को डालकर हम मसाला के साथ अच्छे से मिला लेंगे।
फिर बचे हुए साग को भी डालकर हम ढककर अच्छे से साग को पका लेंगे। ज़रा सा हम नमक डालेंगे थोड़ी देर में। तो साग हमारा हो गया है, ज़रा सा मैंने नमक भी डाल दिया था। साग हमारा अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें उबले हुए दाल को डाल देंगे। साग और मसाले के साथ दाल को भी हम एक से दो मिनट तक पकाएँगे। साग को दाल के साथ अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढककर एक दो मिनट हम पकाएँगे। साग और दाल को मैंने अच्छे से मिला लिया है, अब इसे ढक देंगे। फिर हम दाल में तड़का लगाएँगे। तो एक दो मिनट हो गया है, उधर हम एक करची को गरम कर कर ज़रा सा तेल और एक चम्मच घी डालकर एक चम्मच जीरा, हींग और सूखी लाल मिर्च को का मैं तड़का लगा दूँगी दाल में। तो दाल में हम तड़का लगा लिए हैं। तब मैं रोटी और चावल को भी बना लेंगे। तो रोटी और चावल मैंने बना लिया है तो आज का भोजन हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो दाल तड़का को हम पालक साग के दाल तड़का को एक बर्तन में ढाल लेंगे और भोजन को हम सर्व कर लेंगे। तो चावल को मैंने निकाल लिया है, बैंगन की भुजिया, आलू फूल गोभी की सूखी सब्जी और थाली में हम रख देंगे। और पालक वाली दाल तड़का, पालक वाली दाल तड़का को भी सर्व कर लेंगे। तो मैंने आज थाली में ही सब कुछ डाला है, अलग से कटोरी में दाल नहीं दिए हैं। तेज़ पत्ता को हम निकाल लेंगे। तो पालक वाली दाल तड़का को मैंने सर्व कर लिया है। दाल तड़का है तो मैं एक दो रोटी भी रख दे रही हूँ। धनिया पत्ता की चटनी, मूली मूली को काट कर दिए हैं। मैंने आलू चिप्स भी बनाया है, थोड़ा सा आलू चिप्स छान लिए हैं। तो आज का भोजन हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो आज का साधारण भोजन हमारा बनकर तैयार हो गया है। Thank you friends. बहुत ही सिंपल भोजन है आज का।